तो हेलो दूस्तों कैसे हैं आप लोग मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बढ़े ही होंगे तो दूस्त आच किस वीडियो में आपने लोग स्पीज टेस्ट कर देंगे स्मार्टफोन के बीच में तेकिंगे इन दोने फूंस में सपन को कौन सा फोन ज्यादा फास्ट देकने के लिए मिल लाएगा वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे नाए मैं हूं मेश और आप देखने टेकिंगे एम और तुस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले हम आपने उस एक छोड़िस रिक्वेस्ट और करना चाहूंगा तुस्तों इस चैनलर पर मैं सिरा था है मॉइल फॉन से जड़ी वीडियमिंग टेस् पर देखने के लिए मिलने वाली है अपने चैनल पर तो चैनल को सबस्क्राइब कर लीजेगा तो सबसे पहले अपने लोग लोग इंदोनी फॉन्स के बारे में बात करें तो दुस्त हम को iqz3 के अंदर snapdragon का 768G processor देखने के लिए मिलता हैगा जो कि 5G processor है और काफी पावर देखने के लिए मिलता है जो कि 4G processor है और थोड़ा prana processor देखने के लिए मिलती है 128GB storage देखने के लिए मिलती है UFS 2.2 के साथ में तो सबस्क्राइशन वाइस तो अपना iqz3 थोड़ा जादा powerful लग रहाएगा देखने हमें पर अपने लोग प्रैक्टिकल टेस्ट करकर देख शிर के लिए जो कि काफी ज़्यादा लेगी करती है तो सबसे पहले अपने लोग इन दोंष्ट को रीवूट करकर देख़नेते हैं कि कELL के कौन सा फून पहले mindfulness को ब्रहूट होता है मेरा मतलब तो चलिए अपने टेस्ट को स्टार्ट करते हैं दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आपना IQ Z3 पहले उपन हुआ एगा मतलब पहले ओन हुआ एगा उसके बाद में अपना Redmi Note 10 Pro स्टार्ट हुआ एगा तो IQ Z3 अपना पहले में चुट चुकाएगा तो सबसे पहले जुस्तों आपको इन ये वाइफाई चेक कर वा देता हूंगा कि दोनी फोन को मैंने बिल्कुल सेम वाइफाई की उपर करनेक्ट कर रखा है यासा कि आप लोग देख सकते हैं दोनी फोन को मैंने बिल्कुल सेम करकर देखते हैं कि कौन से फोन के अंदर आपन को जादे स्पीड देखने के लिए मिलती है इंटरनेट की तो यह मैंने स्पीड टेस्ट अब पर क्लिक किया तो नहीं फोन के अंदर और लगवक अपने IQ Z3 ने इसको पहले उपन किया आएगा तो इसी में अपन लोग सबसे पहले ट्राइ करकर देखते हैं कि कितनी स्पीड देखने के लिए मिल लगए है तो दुस्तों ऐसा कि आप लोग देख सकते हैं को IQ Z3 के अंदर 47 डाउनलोड और 52 अप्लोड स्पीड देखने के लिए मिल लगए है और दुस्तों यह मेरा 100 Mbps का स्टेबल करनेक्शन है अब तो दुस्तों ऐसा कि आप लोग देख सकते हैं हमको Redmi Note 10 Pro के अंदर 74 डाउनलोड और 105 Mbps की अप्लोड स्पीड देखने के लिए मिल लगए है तो दुस्तों मैंने दो तीन बार ट्राइ करकर देखा है का लगबग आपको यह रिजल्ट देखने के लिए मिलता है तो देखते हैं फेस्टों लिए फोन के लगवग से मोपन हुई थी अब अपना यूटूब ट्राइकर कर देखते हैं कि यूटूब कौन से फोन के अंदर पहले ऑपन होगा तो यहसा कि आप लोग देख सकते हैं अपने IQZ3 के अंदर अपना यूटूब पहले उपन हुआ था डेक्ते हैं जिससे अपने लोग इसको बाज में open करकर देख रहं है Amazon खुल कर देखते हैं कर तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं तो नहीं फिर सेने Amazon को भी लगबग सेम टाइम पे खोला है और इसके वाद में दुछ नहीं लुग लगबक सेम टाइम पे खोला है तो सबसे पहले फ्रीफायर को कोल कर देखते हैं कौन सा फोन पहले इसको उपन कर पाता है तो यह सा कि आप लोग देख सकते हैं आई क्यूज़ एड़ी के अंदर अपना गेम पहले उपन हुआ है और अब आपन लोग अपने बीची आएम को उपन करकर देखते हैं कि पहले फोन सा फोन बीची आएम को उपन कर पाता है यह काफी ज़्यादा बड़ा गेम हो जाता है इसमें अपना जो असले तर्ट है वो पता चल जाएगा गेमिंग के मामले में पहले जादा बढ़िया रहेगा ही पर ही पहीं आई क्यूज अपने गेम को अभी भी ओपन करने पर लगा हुआ है इसके कि आप लोग देख सकते हैं जो की setting ر़ी ना वह और यह मैंने विल्कुल एक्सेक्ट सेम कर रही है export की 180p पे अपन लोग इसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो मैं export पर click करता हूं और दोनों पर ही same time पर skip पर click करता हूं तो अब इसमें दोस्तों अपने को पता चल जाएगा कि कौन सा फोन ज्यादा फास्ट निकल गई आने वाला है अभी भी मुझे दोनी फोन का फी ज्यादा फास्ट लग रहे हैं देखने में तो तो दोस्तों ऐसा कि आप लोग देख सकते हैं अपने IQ Z3 ने अपनी वीडियो को काफ़ी ज्यादा जल्ली एक्सपोर्ट कर दिया है अभी अपने Redmi Note 10 Pro ने लगबग वीडियो को 60% एक्सपोर्ट किया है और अपने IQ Z3 के अदर वीडियो अपनी वीडियो एक्सपोर्ट हो चुकी है तो गाफ ज्यादा आपको बड़ा डिफरेंस देखने के लिए मिल सकता है का वीडियो एक्सपोर्ट करने के मामले में तो यह सकते हैं आप लोग लेख सकते हैं अब जाकर अपने Redmi Note 10 Pro के अंदर अपनी वीडियो एक्सपोर्ट हुए तो लगब आपको पचास सेकेंड का फर्थ देखने के लिए मिल जाएगा वीडियो एक्सपोर्ट करने के मामले में और दोस्तों अपने लोग अब इन दोने अब कितने एप्स को मेमोरी में रखा हुआ है तो सबसे पहले स्पीड टेस्ट के साथ में स्टार्ट करते हैं अपने IQZ3 ने इसको मेमोरी से बाहर निकाल दिया है और अपने Note 10 के अंदर अभी मेमोरी में बना हुआ है और इसके बाद में इंस्टाग्राम अपने Note 10 ने इंस्टाग्राम को साथ मेमोरी से निकाल दिया था अब अलब रिस्टार्ट कर दिया था और IQZ3 के अंदर अब मेमोरी में था वो स्लिप कार्ट को भी अपने Redmi Note 10 Pro ने रिस्टार्ट कर दिया है और IQZ3 के अंदर मेमोरी में था IQ Z3 के अंदर memory में है और Note 10 Pro ने इसको memory से बाहर निकाल दिया है और अब अपने PUBG को भी ट्राइ करकर देखते हैं दोस्तों ऐसा कि आप लोग दे सकते हैं कि BGIM को भी तो नई फोंस ने अपनी memory से निकाल दिया है तो दुस्तों कुछ इस तरह कि RAM management देखने के लिए मिलता है हमको इन दोने फोंस के अंदर दोने फोंस ने अपने काफी सारे जो apps हैं उनको memory में से निकाल दिया था चुक्त मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लगा iqz3 ने फिर भी अपने काफी सारे apps को memory में रखा था और Redmi Note 10 Pro ने तो विल्कुल ही मतलब आप लोग बोल सकते हैं जाद आपस को restart कर दिया था तो कुछ इस तरह कि RAM management दोने फोंस के अंदर अपने को देखने के लिए मिलता है और बात करें इस पीट की तो दोने फोंस ने अपने को काफी बढ़ी या perform कर दियागा मलब फिर डिमी Note 10 Pro में इतना प्रोना प्रोसेसर होने के बाद भी मतलब किता छोटा प्रोसेसर होने के बाद भी अपने IQ Z3 को काफी बढ़ी या टक्कर दे दे थी एक्सपोर्ट के मामले में मलब ए इस वीडियो पसंद ना आई हो या आज इस वीडियो को इंदर आपनों को जो भी कमी देखने के लिए मिली हो आप मुझे नीचे बेज़े है को कि कमेंट करके बता सकतेंगे उसको इंपरूब करने में मुझे काफी ज़्यादा खुशी होगी तो दोस्तों मैं आप कमेंट